हेलो एंड नमस्ते, मेरा नाम है विनायक अस्थाना और मैं आपके लिए लेकर के आ रहा हूँ tarot talk. tarot talk में आपको आपके आने वाले महीने, आने वाले साल, आने वाले हफ्ते आपके कैसे जाने वाले हैं, किन चीज़ों की आपको सावधानी रखनी है और किन चीज़ों को आपको बेहतर करना है, किन चीज़ों पर ध्यान देना है और किन चीज़ों से अपना ध्यान हटाना है, इस पर मैं आपको कुछ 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 गाइडेंस दिया करूँगा। और भी tarot से रिलेटेड और भी अन्य वीडियोस जैसे कि tarots कैसे काम करते हैं, tarots के पीछे साइंस क्या है, क्यों उसे ऑकल्ट साइंस का एक पार्ट कहा जाता है, ऐसी कई सारी tarot से रिलेटेड information मैं आपके लिए लेकर के आऊँगा। तो इस चैनल का ये पहला वीडियो है और इस वीडियो पर मैं आप सभी के लिए जुलाई मंथ में जिनका बर्थडे है उनका आने वाला एक साल, यानी कि एक जुलाई से लेकर के तीस जुलाई के, के बीच में जिनका बर्थडे है उनका आने वाला एक साल कैसा जाने वाला है, ये मैं इस वीडियो में कवर करूंगा। तो अगर आपका बर्थडे एक जुलाई से लेकर के इकतीस जुलाई के बीच में है, then आपके लिए हम यहाँ पर एक रीडिंग करेंगे जिससे कि आप ये जान सकें कि आपका आने वाला साल कैसा जाएगा, आपको किन चीज़ों का पर ध्यान देना है और किन चीज़ों से अपना ध्यान हटाना है और किस तरीके से अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो आप उसको कैसे फेस कर सकें और कैसे एक बेटर टाइम में जा सकें, वो हम इस वीडियो में आगे बढ़ेंगे। तो जैसा हमने देखा कि हमने तीन कार्ड्स निकाले, वो पहला the chariot, दूसरा the emperor and तीसरा the five of cups. तो ये कहीं ना कहीं दिखा रहा है कि आपके लिए नई अपॉर्चुनिटीज़ इस साल में, इस आने वाले अगले जुलाई तक आपके लिए नई अपॉर्चुनिटीज़ कहीं ना कहीं पर डेवलप होती हुई नज़र आ रही हैं। यानी कि हो सकता है आपको कैरियर में कोई नई अपॉर्चुनिटी मिले, कोई नया रिलेशनशिप आ रहा हो, या कोई भी एक नया मूव, कोई नया पॉजिटिव मूव आपके सामने आ सकता है। वहीं अगर दूसरी तरफ देखें तो कहीं ना कहीं माइंड में थोड़ा सा कंट्राडिक्शन नज़र पे आ रहा है, मतलब कि थोड़ा सा मन में चीज़ों को लेकर के थोड़ा सा कन्फ्यूजन क्रिएट हो सकता है, क्योंकि आपके सामने ऑप्शंस होंगे, दो ऑप्शन, तीन ऑप्शन, किसी भी चीज़ों को लेकर के, मे बी करियर में या मे बी रिलेशनशिप में या बहुत किसी भी चीज़ में आपको थोड़ा सा आपके माइंड में डिसीजन को लेकर के कॉन्ट्राडिक्शन हो सकता है। कॉन्ट्राडिक्शन यानी कि थोड़ा सा आपके मन में कंफ्यूजन रह सकता है कि मैं किधर जाऊं, क्या करूं। तो इसमें ये करने की ज़रूरत है कि आपको फोकस्ड, फोकस और डिसिप्लिन, ये दो चीज़ें अपने अंदर लाने की ज़रूरत है कि आपका जो गोल है आपको उसी तरफ बढ़ना है, ना कि दूसरी तरफ। माइंड में थोड़ा सा कंट्राडिक्शन नज़र पे आ रहा है, मतलब कि थोड़ा सा मन में चीज़ों को लेकर के थोड़ा सा कन्फ्यूजन क्रिएट हो सकता है, क्योंकि आपके सामने ऑप्शंस होंगे, दो ऑप्शन, तीन ऑप्शन, किसी भी चीज़ों को लेकर के, मे बी करियर में या मे बी रिलेशनशिप में या बहुत किसी भी चीज़ में आपको थोड़ा सा आपके माइंड में डिसीजन को लेकर के कॉन्ट्राडिक्शन हो सकता है। कॉन्ट्राडिक्शन यानी कि थोड़ा सा आपके मन में कंफ्यूजन रह सकता है कि मैं किधर जाऊं, क्या करूं। तो इसमें ये करने की ज़रूरत है कि आपको फोकस्ड, फोकस और डिसिप्लिन, ये दो चीज़ें अपने अंदर लाने की ज़रूरत है कि आपका जो गोल है आपको उसी तरफ बढ़ना है, ना कि दूसरी तरफ। तीसरे कार्ड को देखें तो तीसरा कार्ड कहीं ना कहीं कहता है कि आपके मन में हो सकता है थोड़ा सा कहीं पर एक थोड़ी सी अपने आप को कम समझने की भावना या थोड़ी सी उदासी, जो कभी-कभी हम बिना मतलब के कभी-कभी उदासी फील करते हैं मन में, या बिना मतलब ही हमें कभी-कभी बहुत बुरा लगता है अपने अंदर से, मन अच्छा नहीं रहता है। तो ऐसे ऐसी कुछ दिन, ऐसे कुछ कुछ ऐसा एक टाइम फेज आ सकता है आपके लाइफ में इस आने वाले साल में। तो इसमें करने की क्या ज़रूरत है कि आपको अपने इमोशंस, आपको अपने इमोशंस को अपने ऊपर हावी होने नहीं देना है। ज़रूरत यह है कि आप खुद अपने इमोशंस पर कंट्रोल करें, लाइक एन एम्परर। तो चलिए अब बात करते हैं बोनस कार्ड के बारे में। तो इस बोनस कार्ड में अगर हम देखें तो ये हमारे पास टेन ऑफ कप्स है। टेन ऑफ कप्स हम रिलेट करते हैं जॉय से, सेलिब्रेशन से, पार्टी से। तो कहीं ना कहीं आपके फैमिली में या आपके एनवायरनमेंट में थोड़ा सा पार्टी का माहौल बन रहा है, कोई अच्छा सेलिब्रेशन, कोई अच्छा ओकेजन हो सकता है फैमिली में, शादियां पड़ सकती हैं या कोई भी इस तरीके का अच्छा ओकेजन जो हम जिसे कहते हैं परिवार में एक अच्छा मंगल प्रसंग जिसको हम कहते हैं इन सिंपल लैंग्वेज, तो वो कहीं ना कहीं आपका इसमें अच्छा टाइम दिखा रहा है विद the family. Family के साथ आपके टर्म्स बहुत अच्छे रहने वाले हैं, जॉय है, प्रॉस्पेरिटी विद the family है। तो ओवरऑल अगर ये साल देखें तो ये कहीं ना कहीं आपके लिए अच्छे चीज़ें लेकर के आ रहा है in terms of family, in terms of relationship and in terms of your career also, क्योंकि एक नई अपॉर्चुनिटी कहीं ना कहीं आपके लिए इस एक साल में आने वाली है। तो चलिए ये तो बात हो गई राइडर वेट tarot डेक की। अब हम देखते हैं कि सेक्रेड इंडियन tarot आपको क्या गाइडेंस देना चाहता है, एक वो गाइडेंस जो आपको साल भर काम आने वाली है। तो चलिए देखते हैं।
तो चलिए अब बात करते हैं कि सेक्रेड इंडियन tarot आपको क्या कहना चाहता है। तो ये कार्ड है the high priestess का। अब the high priestess का कार्ड आपको ये कहता है कि अगर आपके सामने कोई भी प्रॉब्लम है या आपके सामने बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो कि आपको लगता है कि कोई कोई इसका जवाब मुझे दे दे, कोई कोई तो इसे आंसर कर दे, तो आपको इस समय ये जानना है, हाई प्रीस्टेस आपसे ये कहना चाहती हैं कि आपको इन आंसर्स को खोजने के लिए अपने अंदर झांकने की ज़रूरत है। ये आंसर्स आपको बाहर से नहीं मिलेंगे, आपको खुद रिफ्लेक्ट करना है, खुद से वो क्वेश्चंस का आंसर आपको अपने आप, अपनी कॉन्शियस से और अपने इंट्यूशन से आपको वो आंसर आता हुआ नजर आएगा। ध्यान क्या रखना है कि अपने इंट्यूशन पर ट्रस्ट करिए। अगर आपकी अंतरात्मा ये कहती है कि हाँ मुझे ये काम करना है, then yes you have to do that work, क्योंकि वही आपके लिए सही होगा। क्योंकि आपको हाई प्रीस्टेस ही कहती हैं कि आप अपने इंट्यूशन को ट्रस्ट करिए, आप अपनी इनर वॉइस को ट्रस्ट करिए, क्योंकि वही आपके लिए पॉजिटिव आउटकम्स लेकर के आ रही है। इतने अच्छे कार्ड्स हैं आपके इस साल, मतलब कि नई अपॉर्चुनिटी है, फैमिली में सेलिब्रेशन है और आप एम्परर जैसा बिहेव भी कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं ये साल आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। और इसी के साथ अब हम यहाँ पर ये वीडियो ख़त्म करते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, क्योंकि आगे बहुत अच्छा कंटेंट आने वाला है और आपको काफ़ी information मिलेगी tarot से रिलेटेड कि आखिर tarot काम कैसे करते हैं, क्या होता है tarot, एटसेट्रा एटसेट्रा। आपको बहुत कुछ जानने को मिलने वाला है। और शेयर ज़रूर करें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।